Hello guys, welcome back to TRS 330 formula. आज है फर्स्ट OCTOBER 2024 और आज मॉर्निंग मॉर्निंग में हम लोगों के पास 330 का फॉर्मूला लग जाता है और मैंने यहाँ पे एंट्री एकदम फर्स्ट कैंडल पे ले लिया। मैंने पहले भी अपने वीडियोस में ये बता रखा है कि अगर आप लोगों का मार्केट स्टार्टिंग में ही फर्स्ट कैंडल ही अगर आपका पीडीएल के ऊपर से उठ रहा हो और कोई भी प्राइस एक्शन पे चल रहा हो, देख रहे हो ये 700 का प्राइस प्राइस एक्शन पे चल रहा हो, तो आप ट्रेड ले सकते हो। और मैंने भी इसी ट्रेड को पंच किया और मेरा ट्रेड पंच करते करते मेरा 425 मतलब 425 टू 30 के बीच में मेरा ये जो ट्रेड है एग्जीक्यूट होता है और यहां से मैंने सॉलिड 100 रुपीज कैप्चर नहीं किया। क्यों नहीं किया? उसका पीछे का एक छोटा सा रीजन यही है कि मैंने सिर्फ 70 रुपीज कैप्चर किया क्योंकि ये रैली बहुत अच्छा जा रहा था, तो मैंने सोचा कि ये 600 के करीब करीब मैं यहाँ पे बुक करूंगा और मैंने यहाँ पे अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जो है 505 पे मैं लगा दिया। यानी कि मेरा यहाँ पे जो प्रॉफिट चल रहा था, अगर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस अगर आप देखो तो ये रेड कैंडल मेरा नौ बज के चौबीस मिनट ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को खा जाता है और मुझे सिर्फ और सिर्फ 75 रुपीज का प्रॉफिट होता है यहाँ पे। ओके, 100 रुपीज पूरा पूरी नहीं लेता हूं मैं, सिर्फ 75 रुपीज का प्रॉफिट लेता हूं अपने प्राइस एक्शन के अनुसार से। ओके, और मॉर्निंग अब क्या होता है, मॉर्निंग में सुबह सुबह क्या होता है, बहुत ही अच्छा गैप डाउन ओपन होता है, तो हमारा ये पीडीसी और ये पी पॉइंट किसका काम करेगा भाई, भाई रेजिस्टेंस का काम करेगा। जैसे यहाँ पे पी पॉइंट आता है, समझना इस बात को, जैसे ही ये पी पॉइंट आता है हम लोगों का ये जो प्राइस एक्शन देख रहे हो पुट साइड में, ये एकदम प्राइस पे चल रहा होता है 77 रुपीज का। ओके, और यहाँ पे जब दोबारा ये फर्स्ट प्राइस तो मैंने वापस एंटर नहीं किया था क्योंकि यहाँ पे मैं यहाँ पे एग्जीक्यूट ही मेरा यहाँ पे जो कॉल है यहाँ पे तो मैं एग्जिट ही किया था, वापस से सोच समझ के ट्रेड लोगे ना, या तुरंत घुस जाओगे इधर में बेचा इधर में घुस गया, नहीं। तो दोबारा मैंने ट्रेड इस कैंडल के कंफर्मेशन पे लिया। ओके, और ये बज रहा था उस समय 9:45, यहाँ पे देख लो 9:45 की कैंडल को, ये देख रहे हो 9:45 की ये कैंडल को। ओके, हम लोगों का फर्स्ट टारगेट क्या था ऐसे में, तो ये ऑलरेडी हिट हो गया। ओके, लेकिन उसके बाद से क्या है, मैं यहाँ पे मॉर्निंग में मेरे तीन ब्रह्मास्त्र में मेरा OI price action and 330 formula में मेरा मॉर्निंग का जो ये कॉल का ट्रेड था वो दो ब्रह्मास्त्र काम कर गया। कौन सा, 330 formula and price action. तो मैंने कॉल में एंट्री लिया, लेकिन दोबारा जो मैंने पुट में एंट्री लिया वहां पे मेरा दूसरा ब्रह्मास्त्र ये काम किया। ओके, एक तरह से आप तीनों मान सकते हो, वो ये था कि यहाँ पे ओके, यहाँ पे मेरा ओआई भी कंफर्मेशन दे रहा था नीचे जाने का। प्राइस एक्शन पे भी ये वैल्यू वापस आ चुका था 9:45 में, देख रहे हो प्राइस एक्शन पे भी दो ब्रह्मास्त्र क्या हो गया मेरा, प्राइस एक्शन एंड ओआई, और 330 के फॉर्मूला के अनुसार ओके हम लोगों का दूसरा टारगेट होता है पीडीसी और तीसरा टारगेट होता है डे लो। ओके, तो इस तीनों जब मेरा मैच किया तो वापस से मैं यहाँ पे एग्जैक्ट इसके कंफर्मेशन पे एंट्री लेता हूं 110 रुपए के करीब करीब। अब यहां से मैं सॉलिड, एकदम सॉलिड 100 रुपीज कैप्चर करता हूं, ठीक है। कॉल साइड में 75 रुपीज, ओके, क्योंकि यहाँ पे मैंने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाया था, दैट्स वाई, ओके। और यहाँ पे 110 से मैंने पूरा एग्जैक्ट 210 रुपया एग्जिट, ये जो रेड कैंडल देख रहे हो यहाँ पे, ओके, दस बज के इक्कीस मिनट यहाँ पे मैंने एग्जिट कर गया ट्रेड को, यहाँ पे बिल्कुल एग्जिट कर गया। उसके बाद जब मैं प्राइस एक्शन को कैलकुलेट करता हूं तो मुझे थोड़ा सा अफसोस भी होता है, क्योंकि मैं देखा कि ये कॉल को ऑलरेडी ये क्या किया, ये बहुत ही वैल्यू से पहले ही ये और उसका वैल्यू खा चुका है। तो मैंने यहां से जब कैलकुलेट किया तो इसका वैल्यू उस समय आना था कितना, 160 और इसका वैल्यू जाना था 260। ये मैं एग्जैक्ट लाइव में बताया हूं, आप जाके लाइव देख लेना एक बार पूरा, अगर आपको देखना हो तो आपको वहां पे मिल जाएगा। तो आज का सिंपल सा ट्रेड जो कॉल का था वो इसलिए था क्योंकि मेरा पीडीएल से मार्केट उतरा था, दूसरा प्राइस एक्शन पे आया था, ये पहला ट्रेड का था। सेकंड ट्रेड मेरा लेने का मतलब ये था कि यहाँ पे सीधी सी बात है, मेरा दूसरा टारगेट क्या होता है पीडीसी, और तीसरा टारगेट होता है डेलो। यहाँ पे नौ बज के पैंतालीस मिनट में भी यहाँ पे एक बेयरिश कैंडल यहाँ पे देता है और मेरा यहाँ प्राइस एक्शन पे आता है और ओआई भी मेरा कंफर्मेशन करता है कि मैं नीचे ही जाऊंगा। तो यहाँ से मैं जो एंट्री लेता हूँ इसके कंफर्मेशन पे 110 से पूरा पूरी एग्जैक्ट मेरा 210 रुपया पे यहाँ पे मैं ट्रेड में एग्जिट कर जाता हूँ। तो ये है मेरा 330 फार्मूला ओआई, ओके, और प्राइस एक्शन का कमाल का जादू, ओके। तो अगर आपको ये 330 फार्मूला सीखना है तो आपको कुछ नहीं करना है गाइस, सिंपल सा आप जाओ डीमेट अकाउंट खोलो, link is given in the video description, मेरे लिंक से आप डीमेट अकाउंट खोलो, स्क्रीनशॉट लो, जब आपका अकाउंट ओपन हो जाता मैं आपको 330 फार्मूला आप लोगों को दे दूंगा, वो भी फ्री में, ओके। तो मिलते हैं कल के लाइव स्ट्रीम में। लाइव स्ट्रीम मत मिस किया करो गाइस, मत मिस किया करो। वहां पे जो भी बताता हूँ बस आप उस चीज को नोट डाउन करके रखो, वो आपको काम आएगा, काम आएगा। या फिर अगर आप पैसा देके सीखना चाहते हो तो पैसा देके सीखो, 5000 है 330 फार्मूला का, ओके। या फिर आप सीधा एंजल के अकाउंट खोल लो, एंजल वन का अकाउंट खोल लो मेरे लिंक से, आपको उसमें भी मिल जाएगा 330 का फॉर्मूला, आपको जैसा सुविधा होता है। तो मिलते हैं कल के लाइव स्ट्रीम में। अगर ये वीडियो एनालिसिस, सिंपल सा वीडियो एनालिसिस समझ में आता है, अच्छा लगता है, फ्रेंड्स एंड फैमिली को जरूर शेयर करें और मेरे वीडियोस को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें गाइस।